दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि phone pe account को permanently delete कैसे करते हैं। अगर आप भी सोच रहे हैं phone pe account को अब हम बंद कर दें, यूज नहीं करना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करिएगा। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे phone pe account को permanently कैसे डिलीट करते हैं। उसके साथ साथ आप लोगों को यह भी बताएंगे कि अगर आप लोग अपने PhonePe से अपने बैंक अकाउंट को हटाना चाहते हैं, आपने लॉगिन किया होगा जब PhonePe बनाया था, अगर हटाना चाहते हैं तो सिंपली आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है। कोने में जो आपकी प्रोफाइल है जहां पर आपका फोटो दिख रहा होगा उसी जगह आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे दोस्तों क्लिक करोगे यहां पर आपको इस तरह का इंटरफेयर देखने को मिल जाएगा। यहां पर आप लोगों को बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, चेक बैलेंस, डेबिट कार्ड और उसके साथ साथ PhonePe वॉलेट और PhonePe गिफ्ट कार्ड। यहाँ पर बहुत सारे आपको ऑप्शन मिलेगा, लेकिन आप लोगों को यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है बैंक अकाउंट पर। जो आपका बैंक अकाउंट है उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप लोग बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे आप लोगों को जो है इस तरह का इंटरफेयर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपने जितनी भी PhonePe बैंक में आप लोगों ने अपनी बैंक लॉगिन किया, यहाँ पर सारा आप लोगों को बैंक दिख जाएगा। मेरे Phonepe account में जो है चार बैंक लिंक है, चारों यहाँ पर शो हो रही। अगर आप किसी बैंक अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं, यहाँ से अगर आप PhonePe ही डिलीट करना चाहते हैं तो सारे बैंकों को आपको सबसे पहले डिलीट करना है। मान लीजिए मैं जो है इस बैंक को डिलीट करना चाहता हूँ, एक्सिस बैंक को, तो उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे एक्सिस बैंक पर क्लिक करोगे आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको लिखा है unlink bank account. Unlink bank account पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक फिर से ऑप्शन मिलेगा अनलिंक। अनलिंक वाला दिख रहा है, इस पे जैसे आप लोग अनलिंक कर देंगे आपके Phonepe account से ये बैंक हट जाएगी, लॉगिन थी वो रिमूव हो जाएगी। इसी तरह करके आप सारे बैंकों को हटा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोग जो है अपने PhonePe को ही permanently delete कर सकते हैं। देखिए ये मेरे जो बैंक है वो हट चुकी है। इसी तरह आपको चारों बैंकों को हटा देना, उसके बाद जो है Phonepe account को रिमूव कर देना है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करना।